तो दोस्तों जैसा कि आप लोग को पता होगा कि पिछले साल Hero कंपनी ने अपने most selling one twenty five C C bike यानी कि Hero Glamour में एक्सटेक वेरिएंट पिछले साल लॉन्च किया था, जिसमें कि दोस्तों आपको काफी सारे फीचर्स ये बाइक आपको ऑफर करती थी। तो दोस्तों बिल्कुल उसी तरह इस साल भी Hero कंपनी ने अपने Glamour में एक नया वेरिएंट लॉन्च किया है, जिसे कि लोग कैनवास एडिशन के नाम से जान रहे हैं। लेकिन दोस्तों एक्चुअली में ये कैनवास एडिशन है नहीं, क्योंकि दोस्तों कंपनी ने अभी तक इस वेरिएंट का कोई भी नाम नहीं रखा है। लेकिन जिस कलर ऑप्शन के साथ कंपनी ने इस वेरिएंट को लॉन्च किया है उसमें आपको कैनवास ब्लैक करके एक कलर ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसके चलते लोग इस वेरिएंट को कैनवास एडिशन बोल रहे हैं। तो दोस्तों इस कैनवास एडिशन को कंपनी ने Hero Glamour के दोनों ही वेरिएंट्स को मिलाकर बनाया है। पहला है स्टैंडर्ड मॉडल और दूसरा है एक्सटेक मॉडल। तो ये दोनों ही मॉडल्स को कंबाइन करके कंपनी ने ये नया कैनवास एडिशन लॉन्च किया है, जिसमें कि आपको कुछ फीचर्स स्टैंडर्ड मॉडल के देखने को मिलेंगे और कुछ फीचर्स कंपनी ने एक्सटेक मॉडल के दिए हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें तो इस कैनवास एडिशन में मिलने वाले कलर ऑप्शंस के बारे में। तो यहाँ पर कंपनी ने इस मॉडल में टोटल सिक्स कलर ऑप्शंस दिए हैं, जिसमें से पहला और दूसरा कलर है रेडिएंट रेड और टेक्नो ब्लू। तो ये जो दोनों कलर ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं इसे कंपनी ने स्टैंडर्ड मॉडल से उठाया है। बाकी दोस्तों इन दोनों ही कलर ऑप्शंस के अलावा इस बाइक में आपको canvas black, sunset gold, fairy yellow और डेरिंग रेड देखने को मिल जाता है। तो ये जो तीन कलर ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, पहला है सनसेट गोल्ड, दूसरा है फेरी येलो और तीसरा है डेरिंग रेड। इसे कंपनी ने उठाया है स्प्लेंडर प्लस के ब्लैक एंड एसेंट मॉडल से। तो ये तीनों कलर ऑप्शंस को आप ब्लैक एंड एसेंट मॉडल भी बोल सकते हैं। तो दोस्तों अब मेन बात करते हैं कि इस मॉडल में आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको इस मॉडल में एनालॉग प्लस डिजिटल के कॉम्बिनेशन में मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है, जिसे कि कंपनी ने स्टैंडर्ड मॉडल से उठाया है। तो इस मॉडल में आपको फुली डिजिटल मीटर देखने को नहीं मिलता है। वहीं दोस्तों इसके बाद कंपनी आपको इस मॉडल में एल ई डी हेडलैम्प सेटअप देती है, जिसमें कि आपको L E D D R L included हो जाता है। तो इस फीचर को कंपनी ने उठाया है Glamour के एक्सटेक मॉडल से। बाकी दोस्तों इसके अलावा आपको इस मॉडल में side stand cut off function भी देखने को मिल जाता है। वहीं दोस्तों इन कलर ऑप्शंस और इन फीचर्स के अलावा इस मॉडल में आपको कोई भी मैकेनिकल चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं। इसमें आपको same one twenty four point seven C C का एयर कूल्ड इंजन देखने को मिलता है, जो कि दोस्तों पहले से ही ten point seven two B H P का पावर और ten point six N M का मैक्स टॉर्क जनरेट करता है। और दोस्तों ये बाइक आती है फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ। बात करते हैं माइलेज की, तो ये बाइक आपको करीबन पचपन के एम पी एल के अप्रॉक्स का माइलेज देती है। तो चलिए अब बात करते हैं प्राइस के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर इस कैनवास एडिशन में आपको टोटल दो वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं। पहला है कैनवास एडिशन ड्रम और दूसरा है कैनवास एडिशन डिस्क। तो यहाँ पर आपको कैनवास एडिशन ड्रम का एक शोरूम प्राइस न्यू दिल्ली के हिसाब से आपको seventy seven thousand eight hundred seventy rupees देखने को मिलता है, यानी कि सतहत्तर हजार आठ सौ सत्तर रुपए आपको एक शोरूम प्राइस पड़ता है ड्रम वेरिएंट का। वहीं दोस्तों डिस्क वेरिएंट के बारे में बात करते हैं तो इसका एक शोरूम प्राइस आपको eighty one thousand eight hundred seventy rupees पड़ता है, यानी कि इक्यासी हजार आठ सौ सत्तर रुपए। तो दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में ही बताया था कि कंपनी ने इस मॉडल को स्टैंडर्ड मॉडल और एक्सटेक मॉडल के बीच में लॉन्च किया है। तो दोस्तों प्राइसिंग भी इस मॉडल का बिल्कुल उसी तरह से कंपनी ने रखा है। तो यहाँ पर इस मॉडल का प्राइस जो है उन्नीस सौ सत्तर रुपए ज्यादा देखने को मिलता है स्टैंडर्ड मॉडल से।
वहीं दोस्तों चौंतीस सौ पचास रुपए यानी कि three thousand four hundred fifty rupees आपको कम देखने को मिलता है Glamour Xtec मॉडल से। तो दोस्तों बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। तो यहाँ पर कंपनी ने जो जो नए कलर ऑप्शंस इस बाइक में लॉन्च किए वो आपको कैसा लगे आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। बाकी दोस्तों बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें और इसी तरीके की इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आगे भी देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो मिलता है किसी नई वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ। Till then ride hard ride safe.